दोस्तों, आपने भी इस सांप को कभी ना कभी जरूर देखा होगा और आपके मन में भी सवाल आया होगा कि आखिर ये कौन सा सांप है। तो मैं आपको बता दूं कि ये एक नॉन वेनमस यानी विषहीन सांप है, जिसे मराठी में kavdya saap, कवड्या नाग, हिंदी में sakhar सांप, भेड़िया सांप या सामान्य कौरियाला सांप और इंग्लिश में wolf snake या common wolf snake के नाम से जाना जाता है। ये बड़ा ही गुस्सैल होता है और इसे काटने में महारत हासिल होती है। हमने इसे पकड़ लिया और इसने हमें काटा नहीं, ऐसा बहुत कम होता है, लेकिन इसके काटने पर किसी भी ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं होती। ये हमारे देश के सभी इलाकों में पाया जाने वाला सांप है और भारत में इसकी कुल 9 प्रजातियां मौजूद है। ये निशाचर होने के कारण दिन भर आराम करता है और रात के अंधेरे में शिकार करता है। इसका मुख्य भोजन छिपकली होता है, इसलिए उनका पीछा करते करते ये हमारे घरों में घुसता है और दीवार पर भी आराम से चढ़ सकता है। ये सांप अपने दुश्मन से बचने के लिए एवं शिकार को लुभाने के लिए मरने का नाटक करता है। दोस्तों, हुबहू इसके जैसा दिखने वाला एक दूसरा सांप होता है कॉमन क्रिएट, जो आशिया का सबसे वेनेमस सांप है। इस सांप में और कॉमन क्रिएट सांप में क्या फर्क होता है जानने के लिए आप वीडियो देख सकते हैं। वीडियो का लिंक मैंने आई बटन में दे दिया है। सांप हमारे पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं, इसलिए सांपों को मारे नहीं बल्कि उन्हें बचाने में एवं उनकी रक्षा करने में अपना योगदान दे। धन्यवाद।